लोग ये नहीं देखते हैं कि रिसोर्स कितना था उसके पास, लोग ये देखते हैं जितना था उसके अंदर कितना प्रोड्यूस किया अब अपनी जिंदग्यों का ट्रैक सही नहीं करते हैं उसकी सबसे बड़ी वजा यह है कि हमें लगता है हमारे पास वक्त बहुत है और हमारे पास वक्त नहीं है हकीकत में वक्त नहीं है कितना जीलोगे भाई कितना जीलोगे है Goine Elizabeth सब कुछ था उसके पास सारे check-ups और best medical facilities और check-ups दोस्त सौनी क्रॉस कर सके अगर आपको लगता है कि आप 60 साल की जिंदगी लिखवा के आए हैं तो पाटी करें करें फिर पाटी कोई मसले की बात नहीं है क्योंकि आपके पास गैरंटी है शायद शायद फरिष्टे ने आपको आके बता दिया कि वो तो जवान शाक्स था जो 25 साल में चला गया किसी आक्सिरिंट के अंदर और तुम्हें अशोरिटी है तुम नहीं मरोगे वो तो फ़ला बिमारी के अंदर और वाइरिस के अंदर और कोविट के अंदर इस दुनिया चला गया तुम नहीं जाओगे, तुम्हारी तु बड़ी जिन्दगी बड़ी है भी क्या नहीं देखा अपने अपने एरत के अजार उठा करे कि इन्सान के वक्त का कुछ नहीं पता ये वक्त का ही तो नहीं पता जिन्दगी के अंदर वक्त का नहीं पता हर अरूच को एक जवाल है अरूच कब है और जवाल कब है बस ये नहीं पता हर जवानी को एक बड़ापा है बस ये वक्त नहीं पता कि कब तक जवानी है और कब बड़ापा है आज अमीरी है कल को गरीबी है बस ये वक्त कही तो नहीं पता ये वक्त के तो नहीं पता कि कम तक मुश्किल है और कम तक असानी है हम जबाने को गाली नहीं दे रहे हैं हम बता रहे हैं अल्ला की तखलीक है ये अल्ला की कदर है आपको नहीं पता कि वक्त क्या है आपका जब वक्त आ जाता है ना इनसान का तो अल्ला कह रहा है एक लम्हा भी देर नहीं होती और ना पहले होती है हर चीज अपने वक्त पे होती है